नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विमल उमराव और आप लोग देख रहे हैं टाइगर गोट फार्म। आज मैं एक टिप्स देने वाला हूं और उन भाइयों के लिए देने वाला हूं जिनके पास पैसे नहीं है, बकरी फार्म करना चाहते हैं लेकिन उनके पास इनकम नहीं है, पैसे नहीं है, पैसे जोड़ नहीं पा रहे या जॉब कर रहे हैं तो सोच रहे हैं यार कैसे bakri palan करूं, यहाँ से जॉब छोड़ने के बाद कोई इनकम नहीं रहेगी, काफ़ी चीज़ें दुविधाएँ, या गांव घर में खेती किसानी कर रहे हैं तो उनके पास इनकम नहीं है, शेड बनाने के लिए जगह नहीं है और करना तो चाहते हैं, मन में विचार है, लगन है काफ़ी, और दो दो तीन तीन साल, चार साल, पाँच साल से बस सोचे जा रहे हैं। तो बहुत ही अच्छी टिप्स देने वाला हूँ। यदि आप इस काम को करने वाले हैं या नौकरी कर रहे हैं, कुछ भी काम कर रहे हैं, तो भी आप bakri palan kar sakte h और करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एक साथ पूरी पूंजी नहीं लगानी होगी। आपको करना क्या है, पर यह है कि आपके अंदर जो है मन में ये लगन होनी चाहिए, बिल्कुल ये होना चाहिए कि नहीं अब हमको करना है तो करना है। यदि ये कॉन्फिडेंस आपके अंदर आ गया कि नहीं अब काम करना है और यही करना है, तो फिर आप क्या कर सकते हैं। आपके पास पैसे नहीं है, कुछ भी नहीं है, फिर भी आप काम चालू कर सकते हैं। दो तीन चीज़ें, दो तीन टिप्स बताऊंगा, बहुत ही अच्छी चीज़ है और यदि आप करना चाहते हैं तो इसमें कर लेंगे। तो सबसे पहली चीज़ बताता हूँ, जो लोग जॉब कर रहे हैं और सोच रहे हैं मुझे जाके बकरी फार्म बनाना है, ये करना है, वो करना है, सारी चीज़ करनी है, लेकिन यार इतना पैसा नहीं है, तो आपको सबसे पहले क्या करना है, यदि आपके पास जगह है या जगह नहीं भी है, थोड़ी बहुत ही जगह है और आप सोच रहे हैं कि उसे मुझे बनवाना है लेकिन मेरे पास पैसे नहीं है, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जितनी भी सैलरी मिल रही है उसका हज़ार दो हज़ार रुपये तो आप बचा ही सकते हैं। और दो हज़ार ये दो महीने में जोड़ लिए तो तीस पैंतीस सौ की सौ फुट जो मोरम आती है वो आती है, जिसको बालू बोलते हैं, वो आप एक एक टाली करके दो तीन महीने में इकट्ठा कर लीजिए। पाँच चार पाँच टाली ही मोरम लगेगी आपको एक छोटा शेड निर्माण करने के लिए। वो आप महीने दो महीने में उसका पैसा जोड़ सकते हैं। उसको कहीं भी थोड़ी सी जगह है तो आप तुरंत खरीद के डलवा दीजिए। इसी तरह महीने दो महीने में गिट्टी डलवा लीजिए, धीरे धीरे करके ईंट रखवा लीजिए। आप ये सारी चीज़ें साल दो साल में कर लीजिए यदि जॉब कर रहे हैं, तुरंत नहीं करने वाले, क्योंकि ये चीज़ें ख़राब होने वाली नहीं है, आपके पास रखी रहेंगी। इसके बाद थोड़ा बहुत जब पैसा आ जाए या जॉब छोड़ें, ई एफ पी एफ जो भी निकालें, उससे आप शेड निर्माण करवा लें, काफ़ी आपकी बचत होगी। आज की डेट में जो चीज़ें सस्ती मिल जाएंगी, कल की डेट में महंगी मिलेंगी और आप एक साथ पूरा पैसा जोड़ भी नहीं सकते हैं। यदि आप सोच रहे हैं कि मैं इकट्ठा दो चार लाख जोड़ के इकट्ठा काम चालू कर लूँगा तो नहीं कर सकते हैं। इसलिए थोड़ा थोड़ा करेंगे, आपको बहुत ही लाभ मिलेगा।
दूसरी चीज़, जो गांव घर में रह रहे हैं उनके पास पैसा नहीं है, वो सोचते हैं मैं बकरी पालन करना चाहता हूँ, करूँ तो करूँ कैसे। तो उसके लिए दो तीन चीज़ें हैं। यदि आप कोई फसल बेचते हैं, कहीं से भी थोड़ा सा भी पैसा आता है, आप एक छोटी सी बकरी ही डाल लें, भले प्रेग्नेंट बकरी ना लें, कोई बच्चा ले लें, दो तीन हज़ार का जो बच्चियाँ आती हैं वो ले लें, आप डालें तो। या तो कई लोगों के मैंने सुना कि तीन तीन साल से चार चार साल से मन बना रहे हैं, करने की सोच रहे हैं, लेकिन कर नहीं पा रहे हैं क्योंकि पैसा नहीं है। तो इस तरह से धीरे से एक डालें, एक से दो, दो से चार होने में देर नहीं लगेगी। जब तक आप सोचेंगे बड़ी जल्दी हो जाएगा। और एक दो बकरी आप घर के बरामदे में कहीं भी बांध सकते हैं। और आप कुछ भी करें, आपकी जो वाइफ है, घर का कोई भी मेंबर है, थोड़ा सा भी दाना चारा रख देगा तो उतने में वो पल जाएंगी। और देखना धीरे धीरे आपको ये पूंजी जो है आपको समझ में आएगी। ऐसा आपने सुना भी होगा कि यदि कर्जा नहीं उतर रहा, कर्जा तो केवल बकरी ही आपका कर्जा उतार सकती है, ब्याज का पैसा बकरी ही अदा कर सकती है। ऐसा आपने सुना होगा और ये चीज़ हकीकत है। बकरी जितना इनकम देगी वो आप जल्दी से दूसरे जानवरों से नहीं प्राप्त कर पाएंगे। तो ये चीज़ सोच लीजिए। और अब उन लोगों की बात चलते हैं जिनके पास बिल्कुल भी पैसा नहीं है और केवल वो सोच रहे हैं, अपना काम, किसान खेती कर रहे हैं या जॉब कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, लेकिन उनके पास बिल्कुल भी पैसा नहीं है, कर्जे में चल रहे हैं और करने की सोच रहे हैं, वो लोग भी कर सकते हैं। बस आपके अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि बस करना है तो करना है। आप सबसे पहले देखिए आपके जो बेस्ट फ्रेंड, जो मित्र हैं, वो आपके कितने हैं। यदि आप पांच लोगों का सोचेंगे कि हमारे जो खास मित्र हैं वो पांच हैं, तो पांच में सिर्फ आपके दो दो मित्र ही साथ देंगे, तीन आप भूल जाइए। और वो बड़े खुशनसीब होते हैं जिनके पास दो मित्र हैं। बस आपको करना क्या है, उन दो से आपको कुछ पैसे लेने हैं। आप पचास पचास हज़ार रुपए ही ले लीजिए और बोल दीजिए कि आप इस समय हेल्प कर दीजिए, मैं आपके पैसे जो है दो चार पाँच साल दस साल में दे दूंगा। बस आप ये समझ के हेल्प कर दीजिए कि नहीं मुझे कोई काम करना है। और आप दो लोगों से पैसे ले सकते हैं, दो लोगों से पैसे लेके भी काम चालू कर सकते हैं। और ऐसा नहीं है यदि आपने पैसा लिया है, आप ईमानदार हैं, अच्छे हैं और जज्बा है लौटाने का, तो आप कमा के लौटा भी देंगे, कहीं ना कहीं से आप व्यवस्था कर लेंगे। बस आपके अंदर ये चीज़ होनी चाहिए कि नहीं मुझे काम करना है, सीखना है और प्रॉफिट कमाना है तो कमाना है, बस उसमें ध्यान देना है। आपके पास पैसे नहीं हैं तो ऐसे दो मित्र ज़रूर और सबके पास मिल जाएंगे जो लाख पचास हज़ार की हेल्प कर देंगे और आपसे पैसे भी नहीं मांगेंगे।
जब आप सफल हो जाएंगे तब आप उनके पैसे लौटा दीजिए। और ऐसा है ही नहीं कि अभी आप कभी ज़िंदगी में उनके पैसे लौटा ना पाएँ, लौटा देंगे। यदि आप मन से, लगन से बिल्कुल काम करना चाहते हैं, बिल्कुल ये कॉन्फिडेंस ठान ही लिया है कि बस करना है। अब ऐसा नहीं है कि आपने किसी से उधार ले लिया, इधर दारू चल रही है, पार्टी चल रही है, सिगरेट चल रही है, ऐसे लोगों को तो कोई पैसा देगा भी नहीं। यदि इस तरह का आपका नेचर है कि आप उधार लेके जी रहे हैं, उधार लेके दारू पार्टी ये सब कर रहे हैं, बिजनेस का कोई वो लेना देना नहीं, ऐसे लोग भी होते हैं, ले लिया बस, ले लिया तो ले लिया, तो ऐसे लोग तो कभी लौटा भी नहीं पाएंगे और ऐसे लोगों को कहीं से मिलेगा भी नहीं, और दे दे कोई वो अलग की बात है। तो यदि आप ईमानदार हैं, अच्छे हैं, तो ऐसे दोस्त ज़रूर होंगे जिनसे आप थोड़ा बहुत कर्जा ले सकते हैं और उनको आप दो चार पाँच साल बाद वापस भी कर सकते हैं, उससे आप कमा लेंगे, हो जाएगा। आप बस ठान लीजिए कि हमको ये करना है। ये उन लोगों के लिए है जो मोस्टली बहाने बनाते हैं कि हमारे पास ज़मीन नहीं है, हमारे पास चारा नहीं है, हमारे पास ये नहीं है, वो नहीं है। यदि करना है तो करना है, चारा आएगा तो आएगा कहीं से। यदि मन बनाते हैं तो सारी चीज़ें हो जाती हैं। और एक्सक्यूज़ देने हैं, बहाने देने हैं तो बहाने देते रहिए और जो करना है वो करते रहिए, कभी भी कर नहीं पाएंगे। और जब तक करने का आपका विचार होएगा तब तक पाँच साल दस साल बीत चुके होंगे। तो यदि कोई काम करना है तो अभी तुरंत ये मन बना लीजिए, तुरंत चालू कर दीजिए। हमने भी पाँच साल पहले सोचा था कि ये काम करेंगे, सोचते सोचते साल बीतते चले जाते हैं। और जॉब ये होता है कि जॉब नहीं करेंगे, जॉब छोड़ने में बड़ी परेशानी होती है, तो होती है, लेकिन जब आप ठान लो कि नहीं काम करना है तो करना है, फिर आपको पाँच साल देखना नहीं है लोग क्या कहते हैं, लोगों की क्या मेंटालिटी है, घर परिवार क्या कहता है, सारी चीज़ें। इस पर मैंने वीडियो भी बनाया है कि समाज का कितना बड़ा दबाव रहता है। ये वीडियो मैं आगे पोस्ट भी करने वाला हूँ। थोड़ा माइनस में है, निगेटिविटी थोड़ा दिखाता है और इस वजह से वीडियो मैंने पोस्ट नहीं किया। जैसा लोग कहते हैं कि आपके वीडियो में निगेटिविटी देखने को मिलती है, मतलब जो पॉजिटिव होते हैं उनको भी निगेटिव भर जाता है, वो करने की सोचते हैं तो मेरे वीडियो देखने के बाद नहीं करते हैं। इसलिए मैं बता रहा हूँ कि फ़ायदा है, काम करिए और करके देखिए। यदि आपने अंदर से मन से बिल्कुल ठान रखा है कि नहीं काम करना है तो, और यदि आप लोफड़ लफाड़ी वाला काम कर रहे हैं कि नहीं दारू पार्टी चल रही है, सारा काम चल रहा है, तो फिर चाहे कितना भी बड़ा बिजनेस खोल लें, आपके पास इनकम नहीं है और दारू और बीड़ी और चार यार दोस्त बिठा लिए आपने, कभी भी आप सफल नहीं होंगे। यदि आपका बकरा घर में पला बड़ा, आप ही उसको काट के खाने लगे, तो कहावत है ना कि घर की मुर्गी दाल बराबर, वो सारी चीज़ें दाल बराबर ही निपट जाएंगी और आप उससे कमा नहीं पाएंगे। क्योंकि मैंने देखा है जो मुर्गी फार्म किए हुए हैं, खुद ही दस बीस मुर्गियां तो खुद ही काट के खा डालते हैं। और ऐसे लोग क्या कमाएंगे, क्या जोड़ेंगे। वो भले है उनके और कहीं से इनकम हो तो वो बात अलग की है। और मोस्टली लोगों के जो फार्म वार्म है उनकी कहीं ना कहीं से थोड़ा बहुत इनकम रहती है, और यदि इनकम नहीं रहती है तो फार्म में वो सक्सेस नहीं होते। सक्सेस इसीलिए नहीं होते क्योंकि वो प्रॉपर और लगन से काम नहीं करते, मेहनत नहीं करते हैं। यदि आप काम करने की ठान लिए हैं, काम करना है तो करना है। मैंने तरीके भी आपको बता दिए हैं, धीरे धीरे चीज़ जोड़ना चालू कर दीजिए। फार्म के लिए जो जो ज़रूरतें चीज़ें हैं उनको इकट्ठा करना करना चालू कर दीजिए। इसी तरह मैंने किया था। मैंने दो साल पहले जो बालू होती है वो एक टाला जो बोलते हैं, टाला हमारे यहाँ था दो, उसमें दो दो ट्रॉली तक मोरम आ जाती है। वो मैंने पहले दो साल पहले इकट्ठा कर लिया था, यहीं बगीचे में डलवा दिया था। और उस समय रेट मोरम का बहुत महंगा था, सात हज़ार साढ़े सात हज़ार की ट्रॉली जो है वो मिल रही थी। और इसके बाद जब मेरा फार्म बन रहा था उस समय साढ़े तीन हज़ार में थी। अब आप सोच सकते हैं कि महंगी मोरम उस समय मैंने डलवा लिया था, क्योंकि करने का जज्बा था कि नहीं करना है तो बस करना है, किसी तरह बस आना चाहिए। इसी तरह मैंने एक ट्रॉली गिट्टी भी डलवा ली थी। या आप बीमे वगैरह देखते हैं जो ऊपर ये बीम पड़ी हुई हैं, ये सब उसी की हैं। उधर आप देख रहे हैं साइड में दिख रहे हैं। फार्म भी मैं दिखाने वाला हूँ, आपको दिखा दूंगा, वीडियो मैंने शूट कर लिया है। तो ये चीज़ें हैं। और एक्सक्यूज़ देना है, बहाने देने हैं तो कुछ भी बहाने देते रहिए। मोर्टेलिटी बहुत होती है, ये होता है, वो होता है, कुछ भी बहाने देते रहिए, नहीं करना तो नहीं करना। और जिसका मन नहीं है तो उसको करना करना भी नहीं चाहिए। इस काम में प्रॉफिट नहीं कमा पाएगा। यदि अंदर से उसके लगन नहीं है, मेहनत करने का जज्बा नहीं है, वो पैदा करने की नहीं सोच रहा है, वो घूमने फिरने वाला आदमी है, ज़्यादा घूमता फिरता है, अपने काम पे ज़्यादा ध्यान नहीं देता है, वो सफल नहीं होगा और उसको करना भी नहीं चाहिए। यदि वो बहुत बड़े बड़े ख्वाब देख रहा है, इनकम देख रहा है कि नहीं इससे बहुत ज़्यादा इनकम है, केवल इनकम देख के वो इसमें घुसना चाहता है, तो वो फेल हो जाएगा, नहीं कर पाएगा। ये बिजनेस सिर्फ उनके लिए है जिसके अंदर लगन है, उसमें काम करना है तो करना है। जो नई नई चीज़ें सीखना चाहता है, करना चाहता है, जिसको उस चीज़ से लगाव है, इंटरेस्ट है, वो ये काम कर जाएगा। तो ये काम उन्हीं के लिए है जिनके अंदर इंटरेस्ट है। यदि केवल आप रुपया पैसा हुआ देख के आ रहे हैं तो आप ना करिए, नहीं सफल होंगे। और बाकी मैंने चीज़ें बता दी हैं, यदि आपके पास पैसा भी नहीं है तो भी आप ये काम कर सकते हैं और कर सकते हैं। आप गांव घर में तो बटाई की बकरियां ले लीजिए। यदि नहीं है आपके पास बकरी नहीं है, पैसा नहीं है खरीदने के लिए, लोग बटाई में बच्चियां दे देते हैं। बटाई का मतलब आधी, जब बड़ी हो जाएगी तो आधे पैसे उसके मिल जाएंगे। आप दो बकरी डाल दीजिए बटाई की, छः महीने बाद आपको एक बकरी फ्री हो जाएगी। और चारा क्या काट के ही तो खिलाना है।
तो ये चीज़ें सोच लीजिए, मन बनाना है तो आज से डाल दीजिए बकरी आज, और ख़रीद लीजिए एक बकरी। यदि आप मन बना चुके हैं कि नहीं अब बकरी फार्म करना है तो सबसे पहले एक बकरी खरीद लीजिए, ट्रेनिंग व्रेनिंग को हटाइए कि नहीं हम ट्रेनिंग करेंगे तभी इसमें सफल होंगे, कुछ भी नहीं है यार। आप करके तो देखो, ट्रेनिंग कर लेना, जब कमर्शियल रूप देना, बड़ा बीस पच्चीस बकरियां पचास सौ बकरियां हो जाएं तो ट्रेनिंग कर लेना और सीख लेना उसके गुण, मैनेजमेंट सीख लेना कैसे क्या करना है, क्या ट्रेनिंग में सिखाया जाता है, मैनेजमेंट ही तो आप सीखेंगे, कैसे एक व्यवस्थित ढंग से फार्म चलाएं, कैसे क्या करें। डॉक्टर फिर भी नहीं हो जाएंगे, जैसा मैंने मोस्टली वीडियो में बताता हूँ, आपको कभी ना कभी डॉक्टर की ज़रूरत पड़ेगी, बेसिक जानकारी हो जाएगी। जो दस्त जुकाम ये तीन तूफान जो थोड़ा बहुत रहता है वो सारी चीज़ बुखार उखार का इलाज आप खुद कर लेंगे, ये चीज़ें धीरे धीरे सीख जाएंगे। लेकिन एक बकरी में कोई ऐसी ज़रूरत, एक दो चार पाँच बकरियों में कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है कि आपको ट्रेनिंग की ही ज़रूरत है, कुछ भी ज़रूरत नहीं है। यदि आप यूट्यूब देख रहे हैं, सारी चीज़ें पता है, वैक्सीन वगैरह, आप क्या आप फार्म भी चल फार्म भी चालू करना है, आपके पास पैसे नहीं है तो थोड़ी बकरियों से तो चालू करेंगे, ये थोड़ी ना है कि आप पचास बकरियां डाल देंगे। ट्रेनिंग में भले पाँच दस हज़ार फूंक दें वो बात अलग की है, बाकी फूंकना चाहिए उन लोगों के लिए जो हाई प्रोफाइल काम कर रहे हैं, ज़्यादा काम कर रहे हैं, ज़्यादा बकरियां डाल रहे हैं, ज़्यादा वो कर रहे हैं। लेकिन एक दो बकरी आप पाल रहे हो तो कोई ज़रूरत नहीं है ट्रेनिंग की। आप यूट्यूब में वीडियो देख लीजिए, सब सही है। बहुत से बहुत दस्त होएंगे, जुकाम होएगा, ये होएगा, डॉक्टर को दिखा लेंगे, बुला लेंगे, घर का यार चीज़ें खिला देंगे, मट्ठा छाछ वगैरह, चाय पत्ती पिला दो, सब दस्त वस्त ठीक हो जाते हैं। नहीं ठीक होते हैं तो वीडियो आपको ढेरों मिल जाएंगे, कैप्सूल वगैरह। मेडिकल स्टोर चले जाइए, बोलिए बकरी के बच्चे को दस्त लग रहे हैं, बकरी को दस्त लग रहे हैं, कौन सी दवा दे, मेडिकल स्टोर वाला आपको दे देगा, डॉक्टर की ज़रूरत नहीं है। ट्रेनिंग वाला भी यही बताएगा कि ये जाके दवा ले लो, मेडिकल स्टोर वाले के पास भी इतना नॉलेज होता है, वो रोज़ दवा बेचता है तो उसको भी पता है कि दस्त में ये दवा लगेगी। बस आपको उसके लक्षण जो हैं वो पहचानने हैं। तो यदि करना है तो मन बना लीजिए और आज ही से एक बकरी खरीद के डाल दीजिए, एक खरीदिए, सिर्फ एक खरीदिए। तो यदि आपके पास पैसे नहीं है, चलता हूँ। और यदि इस तरह के वीडियो आपको पसंद हैं तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, इस तरह के वीडियो चाहिए तो मैं और भी बना दूंगा। यदि ऐसी छोटी-छोटी जानकारियाँ हैं, ये छोटी-छोटी ही है लेकिन जानकारियाँ हैं, आप इससे बहुत सफल किसान बन जाएंगे, सफल बकरी पालक बन जाएंगे। बस छोटी-छोटी चीज़ें आपको सीखना है, बारीकियां सीखना है, कैसे क्या मैनेजमेंट करें, कैसे क्या चीज़ करें, हमारे पास पैसा नहीं है तो कैसे क्या आ, लोगों से जुड़ें, कैसे क्या बकरी खरीदें, क्या करें, इकट्ठा हम नहीं कर सकते हैं। तो आप धीरे धीरे बिल्कुल जीरो लेवल से कीजिए और एक दिन आपके पास साल दो साल, यदि आप एक बकरी साल की खरीद के डाल देते हैं, एक साल में केवल एक बकरी खरीद के डाल देते हैं, चार पांच बकरियां अगले साल आपके पास हो जाएंगी और उसके अगले साल आपके पास दस पंद्रह हो जाएंगी, अगले साल बीस तीस हो जाएंगी।
केवल एक बकरी से बहुत ही जल्दी ग्रोथ होती है। और जब आपके इस चीज़ में इंटरेस्ट हो जाता है तो कहीं कोई सस्ती बकरी मिल रही है तो उसको भी ख़रीद लिया, रख लिया। गांव घर में तो मिलती रहती हैं, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम करती हुई बकरी दिखी तो बेच लिया। और ये केवल घर की महिलाएं कर सकती हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप आप ही उसमें सारा दिन देते रहो। और एक दो बकरी में कोई दिन भर का काम नहीं होता है, देना होता है। सुबह दाना पानी कर दिया, दिन में दोपहर में कुछ चारा वारा दे दिया और शाम को दे दिया, बस। बस ये है कि थोड़ा मेगनी वेगनी करती हैं, रूम बरामदे में रहेंगी तो थोड़ी स्मेल की प्रॉब्लम आती है, लेकिन जब आपको काम करना है तो उतने हिसाब से आप साफ़ सफाई रखेंगे, उसको दो चार जगह अलग अलग जगह बांधेंगे, नहीं आएगी। सारी चीज़ें यदि करना है, मन में ठान लिया है तो, और नहीं करना है तो एक्सक्यूज़ देते रहिए, हमारे पास जगह नहीं है, हमारे पास ये नहीं है, हमारे पास वो नहीं है, और चलते रहिए, ऐसे वीडियो देखते रहिए और देख देख के मन बहलाते रहिए कि भाई इतनी इनकम है, इतनी इनकम है। इनकम देख के कभी भी बकरी पालन में मत घुसना। ये भी एक चीज़ मैं बिल्कुल फैक्ट बता दे रहा हूँ। यूट्यूब की जो कमाई दिखा रहे हैं बकरियों की, वो देख के कभी भी बकरी पालन में मत घुसना। प्रॉफिट होता है पर इतना भी नहीं होता है जितना बता दिया जाता है। चलता हूँ, मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye, have good day, thank you.